नमस्कार, मैं राकेश और आप मुझे सुन रहे हो टैक्स JUNCTION पर। तो दोस्तों, एक ज़माने में बेटा या बेटी की शादी करनी हो तो माँ-बाप अपने रिश्तेदारों में बातचीत चलाते थे, लेकिन फिर ज़माना बदल गया। फिर आए वेब पोर्टल, मैच मेकर्स, ऐसे तरह-तरह के लोग मार्केट में आने लग गए। ये मैच मेकर्स हो या फिर ये वेब पोर्टल्स हो, आपको तरह-तरह के प्रॉमिसेस देते हैं। आपको बोलते हैं हफ्ते में हम आपको 5 प्रोफाइल्स भेजेंगे, हमारे यहाँ ऐसी सर्विसेज है, वैसी सर्विसेज है, बहुत इतने सारे लोग रजिस्टर्ड है, हम आपकी लड़के के माँ-बाप से बात करवाएँगे, हम आपको स्पेशल सर्विस देंगे, आप, आप आपके लिए अलग रिप्रेजेंटेटिव रखेंगे जिसको आप कॉल करके बात कर सकते हो। ऐसी तरह-तरह की बातें वो करते हैं। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि ये मैच मेकर्स जो है आपको अलग-अलग प्रॉमिसेस देते हैं, लेकिन अपनी सर्विसेज पर खरे नहीं उतरते हैं। ऐसा ही एक केस सामने आया था Mumbai Consumer Forum के सामने। यहाँ पे एक लेडी थी, ये लेडी ने एक मैच मेकर से सर्विसेज ली थी। मैच मेकर ने उनको ऐसा बोला था कि मेरा एक ऑफिस है और मेरे पास स्टाफ भी है और मैं आपको लगभग महीने के 15 सुटेबल मैचेस आपको भेजा करूँगी, लड़कों के 15 एटलीस्ट मैच मैं आपको हर महीना भेजा करूँगी। 15 ऑप्शंस के बाद मैं आपको उनके प्रोस्पेक्टिव प्रोफाइल्स भी आपको भेजा करूँगी, लड़का क्या करता है, उसकी जो भी हॉबीज प्रोफाइल्स बोलते हैं हम, वो प्रोफाइल्स आपको भेजूँगी। साथ ही साथ लड़के के फोटोग्राफ भेजूँगी। साथ ही साथ अगर आपको लड़का पसंद आता है तो माँ-बाप से आपकी बातचीत भी करवाऊँगी और साथ ही साथ शादी के लिए जो भी स्टेप्स लेने होते हैं हर एक चीज़ में मैं आपको मदद करूँगी। ऐसा ये मैच मेकर ने ये लेडी को बोला था। ये लेडी ने उसके लिए उनको 55,000 रुपीज़ का चेक भी दिया था 16 जुलाई 2012 को। एक बार चेक ले लिया मैच मेकर ने, 55,000 का 55,000 रुपये उन्होंने सर्विसेज लगाए थे, चार्जेस लगाए थे। उसके बाद जैसे उन्होंने पैसे लिए मैच मेकर ने, उसके बाद जो मैच मेकर है उन्होंने कोई भी प्रोफाइल नहीं भेजा उनको। उसके कारण क्या हुआ, वो लेडी है उन्होंने मैच मेकर को ईमेल भेजना चालू किया। 31 जुलाई 12, 9 सितंबर 12, 25 सितंबर 12 को घड़ी-घड़ी उन्होंने ईमेल भेजा। उन्होंने अपनी जो भी चिंता है वो भी वो ईमेल में जाहिर कर दी थी। उन्होंने मैच मेकर को बोला कि आप अपनी सर्विसेज इंप्रूव करो, हमें प्रोफाइल्स भेजा करो। लेकिन जो मैच मेकर है उन्होंने तो पैसे ले लिए थे, वो अपने सर्विस क्वालिटी में कोई भी बदलाव नहीं करी। तो फिर 25 अक्टूबर 2012 को ये जो लेडी है इन्होंने मैच मेकर को लीगल नोटिस भेजा और उनको बोला कि मुझे मेरे पैसे रिफंड चाहिए। उन्होंने कॉपी जो ईमेल भेजे हुए थे वो कॉपी वगैरह कंज्यूमर फोरम में सबमिट करे हुए थे। उसके बाद क्या हुआ कि क-, कंज्यूमर फोरम में एक बार सबमिट होने के बाद उनको नोटिस चला गया। उनको पहला नोटिस चला गया था 25 जून 2013 को मैच मेकर को, लेकिन मैच मेकर जो है वो आने का नाम नहीं ले रहे थे फोरम में। फिर नया नोटिस भेजा गया 5 दिसंबर 2015 को, तब भी नहीं आए। तो फिर फोरम ने क्या किया था, अपने ओर से डायरेक्ट ऑर्डर पास कर दिया था 28 जुलाई 2016 को एक ऑर्डर पास कर दिया था।
अब आया फाइनल जजमेंट का टाइम, क्योंकि इतना सारा समय हो चुका था, जो match maker थी उनके तरफ से जवाब आने का नाम नहीं था। वो अपना अपना काम कर रही थी, पैसे वापस देने का नाम नहीं था। तो फिर अब इतना सारा टाइम लेने के बाद अब कंज्यूमर फोरम जो है उनको फाइनल फैसला लेना था। उन्होंने ऐसा बोला कि ये जो match maker है वो अपना कोई भी बात सामने नहीं रख रही है और साथ ही साथ उनको बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ भी दी गई है। अभी हमारे पास जो है कि जो भी ईमेल के कॉपीज है वो सारे के सारे ईमेल के कॉपीज है। साथ ही साथ जो match maker है उन्होंने जो कार्ड बनाया था वो कार्ड पे भी लिखा था the match maker for well educated elite class and NRI members, ऐसा उन्होंने कार्ड प्रिंट किया था, विजिटिंग कार्ड, वो भी वो लेडी ने सबमिट किया है कंज्यूमर फोरम के सामने। और साथ ही साथ उन उन्होंने सारी की सारी जो सर्विसेज वो दे रही थी ये सारे प्रूफ वो लेडी ने सबमिट कर दिए थे कंज्यूमर फोरम में। तो उसी के कारण match maker जो है उनको बाद में कंज्यूमर फोरम ने अब ऑर्डर दे दिया है कि आप उनके पचपन हज़ार रुपये जो है वो वापस करो, तीस दिन के अंदर आप वापस करोगे पचपन हज़ार रुपये। और अगर आपने नहीं दिया उनको तीस दिन के अंदर पैसे वापस तो आपको नाइन परसेंट पर एनम के ब्याज के साथ आपको ये पैसे वापस करने पड़ेंगे। तो फाइनली match maker जो है वो एंड तक वो कंज्यूमर फोरम उन्होंने अटेंड नहीं किया, एक बार पैसे ले लिए, जवाब देना बंद लिया, बंद कर दिया। इसका मतलब match maker ने पूरा ठग लिया था वो लेडी को। तो ऐसे तरह तरह के मैच मेकर्स मार्केट में आते हैं, इसलिए ये केस हमने कवर किया है कि आप अगर match maker के थ्रू जाना चाहते हो, क्योंकि आपको लगता है कि रिश्तेदारों से ज़्यादा ये ऑप्शन भी अच्छे हैं, लेकिन ये ऑप्शंस के भी ड्रॉबैक हो सकते हैं, तो आपको संभल के डिसीजन लेना पड़ेगा। बाद में match maker को और पाँच हज़ार रुपये की फाइन भी लगाई दी गई थी कि कंपेंसेशन दो, जो भी कॉस्ट आई है ये लेडी को वो सारा सारा देने को भी बोला गया था। तो लगभग सिक्सटी थाउजेंड का चार्जेस लगा दिया है match maker के ऊपर Mumbai Consumer Forum ने। तो आपकी इस बारे में क्या राय है हमें आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आप अपना ख्याल रखिएगा। अगर आप काम के लिए बाहर निकल रहे हो तो आप अपने आप को सैनिटाइज ज़रूर करिएगा। Take care, have a nice day.